BJP का मतलब बीजेपी बड़का झूठा पार्टी, तो ये तो कुछ भी बोल सकती है। और वो आज जुआ चेहरा पेश कर रहे हैं, मेरा जुआ जुआ चेहरा पहले ही से पेश है, इसलिए सरकार हमारी बनेगी 25 में भी और 24 में भी हम भाजपा मुक्त देश को बनाने जा रहे हैं।
बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने बिहार में एक बड़ा परिवर्तन किया है। सम्राट चौधरी को बिहार का प्रदेश अध्यक्ष बनाया है, वहीं राहुल गांधी को दो साल की सजा सुनाई गई है। अब कहा यह जा रहा है बीजेपी की तरफ से कि युवा सोच की ज़रूरत है बिहार को और 2024 और 25 में महागठबंधन का सुपड़ा साफ हो जाएगा। हमारे साथ भाई वीरेंद्र हैं, राजद के कद्दावर नेता हैं, विधायक हैं, इनसे बात करेंगे। सम्राट चौधरी की ताजपोशी की गई, बिहार के प्रदेश अध्यक्ष नए बनाए गए और कहा जा रहा है कि 2024 और 25 में आप लोगों का सुपड़ा साफ महागठबंधन।
और वो आज जुआ चेहरा पेश कर रहे हैं, मेरा जुआ जुआ चेहरा पहले ही से पेश है, इसलिए सुपरा उन लोगों का साफ होने वाला है, इसलिए डर से फिर बदल करने का काम किया है। और वो बीजेपी का अंदरूनी मामला है, उसमें हम कुछ कर नहीं सकते।
बीजेपी तो लगातार कह रही है ना भाई बहन के भ्रष्टाचारी कभी मुख्यमंत्री का सपना नहीं।
अरे भाई, मेरा 40, 40 से 40 सीट हमारा पार्लियामेंट का आएगा महागठबंधन को, और 25 में मेरी सरकार महागठबंधन की बनेगी।
बीजेपी जो कह रही है कि भ्रष्टाचार में लिप्त हैं, सीएम का सपना देख रहे हैं।
अरे बीजेपी बी, अरे बीजेपी का मतलब बीजेपी बड़का झूठा पार्टी, तो ये तो कुछ भी बोल सकती है। इसलिए वोट का देख लो यार, बिहार में किसकी स्थिति है, और बिहार में हमारी महागठबंधन की स्थिति बहुत अच्छी है और सभी वर्ग के लोग हमारे साथ हैं, इसलिए सरकार हमारी बनेगी 25 में भी और 24 में भी हम भाजपा मुक्त देश को बनाने जा रहे हैं।
राहुल गांधी को दो साल की जो सजा सुनाई गई है, कैसे?
ये पता नहीं, ये पता नहीं हमको, पता होने पर इस पर बयान देंगे।
तो आपने सुना भाई वीरेंद्र को साफ तौर पर कहते नजर आ रहे हैं कि युवा चेहरा पहले ही से आगे है तेजस्वी यादव। वहीं तेजस्वी यादव को लेकर के लगातार बीजेपी के तमाम विधायक, तमाम नेता ये लगातार कहते नजर आते हैं कि जो भ्रष्टाचार में लिप्त हैं, जिन पर कई आरोप लगे हैं, वह बिहार के मुख्यमंत्री का सपना देख रहा है। मगर अब बीजेपी ने एक युवा चेहरा यानी सम्राट चौधरी को आगे किया है, बिहार प्रदेश अध्यक्ष बनाए गए हैं बीजेपी के। अब देखने वाली बात यह है कि जो बीजेपी की तरफ से जो दावा किया जा रहा है कि लोकसभा चुनाव में 40 की 40 सीटें बिहार में बीजेपी जीत दर्ज करेगी और महागठबंधन का सुपड़ा साफ हो जाएगा, वहीं राजद के जो विधायक हैं भाई वीरेंद्र, वो साफ तौर पर कहते नजर आ रहे हैं कि 24 और 25 दोनों ही चुनाव में महागठबंधन की जीत दर्ज होगी। और बीजेपी का फुल फॉर्म जो है वो भी बता रहे हैं कि बीजेपी जो है वो बड़का झूठा पार्टी है और जनता जानती है इस बात को। और कोई भी चेहरा अगर निकल कर सामने आता है और कोई भी चेहरा को अगर आगे किया जाता है तो उससे खासा कोई प्रभाव नहीं पड़ने जा रहा है। महागठबंधन की जीत जो है वो सुनिश्चित है। मगर सदन के अंदर और सदन के बाहर जो सवाल बीजेपी लगातार उठा रही है कि बिहार में लगातार आपराधिक घटनाएं बढ़ गई है और बिहार के डिप्टी सीएम को इस्तीफा देना चाहिए क्योंकि कई भ्रष्टाचार के आरोप उन पर लगे हुए हैं और ऐसे में कार्रवाई करने में कहीं ना कहीं बाधा आ रही है। ऐसे पद पर रहते हुए उन पर कार्रवाई करने में कहीं ना कहीं समस्याएं उत्पन्न हो रही है, तो उन्हें इस्तीफा दे देना चाहिए। और कई बार इस बात को सदन के अंदर भी जो नेता प्रतिपक्ष हैं विजय सिन्हा वो उठाते हुए दिखाई दे रहे हैं। और आज भी जब बीजेपी के नए प्रदेश अध्यक्ष बिहार के बनाए गए सम्राट चौधरी, तो तमाम बीजेपी के जो विधायक हैं, एमएलसी हैं, वो इस बात की चर्चा जो है वो कर रहे हैं कि अब युवा चेहरा जो है वो आगे बढ़ा है और कहीं ना कहीं युवा सोच की ज़रूरत है बिहार को। और सम्राट चौधरी के नेतृत्व में विधानसभा के साथ साथ लोकसभा में भी एक बड़ी जीत जो है वो दर्ज करेगी बीजेपी और बिहार में एनडीए की सरकार बनेगी और केंद्र में फिर से एक बार देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ताजपोशी होगी। देखने वाली बात यह है कि सम्राट चौधरी एक एक बड़ा नाम जो है वो निकलकर सामने आया है और युवा नेता हैं जेपी नड्डा ने विश्वास सम्राट चौधरी पर जताया है। अब देखने वाली बात है कि सम्राट चौधरी किस रणनीति के तहत 2024 और 25 के चुनाव में जो है वो भूमिका अदा करते हैं और तमाम तस्वीरें लगातार हम अपडेट करते रहेंगे। कैमरा पर्सन मदन के साथ मैं वसीम, पटना।